देखिए क्या कह रहा है, मान ज्ञात करिए। तो साइन स्क्वायर तिरसठ प्लस साइन स्क्वायर सत्ताईस बटे कॉस स्क्वायर सत्रह प्लस कॉस स्क्वायर तिहत्तर। तो मान सारणी का प्रयोग से ऐसे प्रश्न को नहीं बनाया जा सकता है। तो इसको कैसे बनाएंगे, लिखिए साइन स्क्वायर तिरसठ डिग्री प्लस साइन साइन सत्ताईस को क्या लिखेंगे, पूरक वाला फॉर्मूला लिखिए, साइन थीटा बराबर कॉस नब्बे माइनस थीटा, तो कॉस स्क्वायर <clears throat> नब्बे माइनस थीटा, तो थीटा कितना है, थीटा है ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन डिग्री, ठीक। और और बट्टे में कितना है, बट्टे में है कॉस, तो कॉस को लिख दीजिए साइन नब्बे माइनस साइन नब्बे स्क्वायर है तो स्क्वायर भी लगाएंगे, साइन नब्बे माइनस थीटा, तो थीटा कितना है सत्रह डिग्री, ओके, प्लस इसे वैसे ही उतार दीजिए कॉस स्क्वायर तिहत्तर डिग्री, कितना हो जाएगा साइन स्क्वायर तिरसठ डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर नब्बे में से सत्ताईस गया तो कितना हो जाएगा, ये भी सिक्सटी थ्री हो जाएगा। फिर बट्टे में कितना है, तो बट्टे में साइन, तो साइन स्क्वायर, तो साइन स्क्वायर लिखिए, नब्बे में से सत्रह जाएगा तो कितना हो जाएगा सेवेंटी थ्री, मतलब तिहत्तर डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर तिहत्तर है, इसे आप वैसे ही उतार देंगे, ठीक है, बराबर। अब आप क्या देख रहे हैं, sine square theta plus cos square theta बराबर एक, sine square theta plus cos square theta, theta के प्रत्येक मान के लिए sine square theta plus cos square theta एक ही होता है, ठीक है। एक बट्टा एक बराबर कितना हो गया, एक, तो हमारा फाइनल आंसर कितना आया, एक, ओके।